BJP ने UPA कार्यकाल में हुए घोटालों को लेकर कॉंग्रिस पर एक बड़ा हमला बोला है। BJP ने रविवार 2 अप्रेल को कॉंग्रिस फाइल नाम से एक विडियो सीरीज शुरू करते हुए UPA सरकार के दोरान हुए भष्टाचार और घोटालों पर जमकर निशाना साधा। ट्विटर पर जारी 3 मिनट 3 सेकेंड के इस विडियो के पहले एपिसोड में कॉंग्रेसी राज के दोरान हुए मनमोहन सिंग सरकार के दोरान हुए कोईला घोटाला, दोजी घोटाने, कॉमनवेल्ट गेम घोटाले, वीवी आईपी हेलिकाप्टर खरीद घोटाले का जिक्र है मित्रो हम देशित में काम कर रही है, आप से अनुरोध है कि देशित में इस विडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें, आप हमें गूगल पे या पेटियम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं, हमारा नमबर है 9911955719 बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। कि सरकार भरष्टाचार और घोटालों की सरकार बन गई थी, लेकिन मनमोहन सिंग खामोश रहे। देश के आजाद होने के बाद कॉंग्रेस और गांधी परिवार ने 60 सालों तक देश को जम कर लुटा है। कॉंग्रेस की सरकारों के तहत हुए घोटालों की सूची इतनी लंबी है कि कभी खत्म ही नहीं होती। जानिये सोनिया राहुल के साथ किस तरह भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरा है नहरु गांधी परिवार। गांधी परिवार पर अवैध रूप से नैशनल हेराल्ड की मूल कंपनी एसोसियेटेड जर्नल्स लिमिटेड एजेल की संपत्ती हनपने का आरोप है। वर्ष 1938 में कॉंग्रिस नेता जवाहर लाल नहरु ने 5,000 स्वतंतरता सेनानियों के साथ मिलकर एसोसियेटेड जर्नल्स लिमिटेड नाम की कंपनी बनाई थी। जवाहर लाल नहरु के साथ सभी 5,000 स्वतंतरता सेनानी इस कंपनी के शेयर होल्डर थे। शुरुआत से ही इस कंपनी में कॉंग्रेस और गांधी परिवार के लोग हावी रहें। यह कंपनी नाशनल हैरार्ग, नवजीवन और कौमी आवाज नाम से तीन अकबार प्रकाशत करती थी। करीब सत्तर साल बात कॉंग्रेसी शासनकाल में कॉंग्रेस से मिले 90 करोड रुपए लोन के बावजूद घाटे के कारण 1 अप्रेल 2008 को ये अकबार बंध हो गए। मार्श 2011 में सोनिया और राहुल गांधी ने 5 लाक रुपए की लागत से यंग इंडिया लिमिटेड नाम की कंपनी खोली। इस कंपनी में सोनिया गांधी और राहुल गांधी की 76 प्रतिशत हिस्सेदारी है जबकि मोतिलाल वोरा और आसकर फर्नांडीज के 12 से 12 प्रतिशत शेयर है। दोनों ही कॉंग्रेसी नेता अब इस दुन्या में नहीं है। कंपनी बनने के बाद यंग इंडिया लिमिटेड वाय आईये ने नैशनल हैरांड को चलाने के लिए एजेल के 90 करोड की देंदारियों का जिम्मा अपने उपर ले लिया। यानी एक तरह से लोन चुकाने की जिम्मेदारी अपने उपर ले ली। इसके बाद एजेल के 10 से 10 रुपए के 9 करोड शेर यंग इंडिया लिमिटेड को दे दिये गए। को इस कंपनी के 99 प्रतिशत शेर मिल गए और इसके बदले यंग इंडिया को पॉंग्रेस का लोन चुकाना था। लेकिन राहुल सोनिया की यंग इंडिया लिमिटिड ने सिर्फ 50 लाख रुपए का ही भुक्तान किया था कि गांधी परिवार के नेत्रित्व वाली कॉंग्रेस ने एजेल के बाकी बचे नवासी, 50 करोड रुपए का लोन माफ कर दिया. लोन माफ करते ही सोनिया और राहुल गांधी की कमपनी यंग इंडिया को एजेल की संपत्ती का मालिकाना हक मिल गया. गांधी परिवार पर इस संपत्ती का अवैद रूप से अधिग्रहन करने के लिए पाटी फंड का इस्तमाल करने का आरोप लगा है. गांधी खांदान के मौझूदा दोनों नेता सोनिया गांधी और राहुल गांधी नैशनल हेराल्ड केस में कोट से जमानत पर है. इन दोनों ने अपनी सरकारों के जरिये देश के कई शहरों में नैशनल हेराल्ड अकबार के नाम पर कई एकड़ जमीन आवंधित करा ली. इसकी प्रॉपर्टी की मौझूदा कीमत करीब पांच हजार करोड रुपे से अधिक बताई जाती है. वर्ष 2013 में कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और उनके राजनीतिक सचिव अहमत पतेल पर इतली की चौपर कंपनी अगस्ता वेस्टलेंड से कमिशन लेने के आरोप लगे. दरासन अगस्ता वेस्टलेंड से भारत को 36 अरब रुपे के सौदे के तहट 12 हेलिकॉप्टर खरीदने थे, जिसमें 360 करोड रुपे की रिश्वत खोरी की बात सामने आई. इतालवी कोट ने माना कि इस मामले में भारतिय अफसरों और राजनेताओं को 15 मिलियन डॉलर रिश्वत दी गई. इतालवी कोट ने एक नोट में इशारा किया था कि सोनिया दान्धी सौदे में पीछे से अहम भूमी का निभा रही थी. कोट ने 225 पेज के फैसले में चार बार सोनिया का जिक्र किया. बोफोर्स कमपनी ने 1437 करोड रुपए के होविजर तोपका. सौदा हासिल करने के लिए भारत के बड़े राजनेताओं और सेना के अधिकारियों को एक 42 करोड डॉलर की रिश्वत दी थी. आरोप है कि इसमें दिवंगत प्रधान मंत्री राजीव गांधी के साथ सोनिया गांधी और कॉंग्रेस के अन्य नेताओं को को स्वीडन की तोप बनाने वाली कमपनी बोफोर्स ने कमिशन के बतौर 64 करोड रुपए दिये थे. इस सौदे में गांधी परिवार के करीबी और इतालवी कारोबारी ओतावियो क्वात्रों की के अर्जेंटिना चले जाने पर सोनिया गांधी पर भी आरोप लगे. वर्ष 2012 में पूर्व प्रधान मंत्री राजीव गांधी की पत्नी सोनिया गांधी और उनके दामाद रौबर्ट वाडरा पर डिये लेफ घोटाले का आरोप लगा. उन पर शिकोपुर गाव में कम दाम पर जमीन खरीद कर भारी मुनाफे में रियल एस्टेट कमपनी डिये लेफ को बेचने का आरोप लगा. रौबर्ट वाडरा पर डिये लेफ से 65 करोड का ब्याजमुक्त लोन लेने का आरोप लगा. बिना ब्याज पैसे की अदाईगी के पीछे कमपनी को राजनीतिक लाप पहुचाना मूल उद्देश था. यहां तथ्य भी सामने आया है कि केंद्र में कॉंग्रेस सरकार के रहते रौबर्ट वाडरा ने देश के कई और हिस्सों में भी बेहत कम कीमतों पर जमीने खरी दी. इस मामले में हाल ही में हरियाना सरकार ने कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के जीजा रौबर्ट वाडरा के खिलाफ एफ आयार दर्ज की है. राजस्थान के बीकानेर में हुए जमीन घोटालों में रौबर्ट वाडरा की कम्पनियों के जमीन सौदे भी शामिल है. अंद्रेजी न्यूस पोटल Economics Times के अनुसार गलत जमीन सौदों के सिलसिले में 18 FIR दर्ज हैं, जिन में से 4 वाडरा की कम्पनियों से जुड़े हैं. ये सारी FIR 1,400 बीघा जमीन जाली नामों से खरीदे जाने से जुड़ी हैं, जिन में से 275 बीघा जमीन वाडरा की कम्पनियों के लिए जाली नामों से खरीदे जाने के आरोप हैं. पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और उनके बेटे संजय गांधी को यात्री कार बनाने का लाइसेंस मिला था. वर्ष 1973 में सोनिया गांधी को मारूती टेक्निकल सर्विसेज प्राइवेटली का एमडी बनाया गया, हालांकि सोनिया के पास इसके लिए जरूरी तक्नी की योग्यता नहीं थी. बताया जा रहा है कि कम्पनी को सरकार की ओर से टैक्स, फंड और कई छूटेन मिली थी. इसके छीनते प्रथम प्रधान मंत्री जवाहर लाल नहरू पर भी पड़े. दरसल 1957 में मूंदरा ने LIC के माध्यम से अपनी 6 कंपनियों में 12 करोड 40 लाख रुपए का निवेश कराया था. यह निवेश सरकारी दबाव में LIC की Investment Committee की अंदेखी करके किया गया. तब तक LIC को पता चला उसे कई करोड का नुकसान हो चुका था. इस केस को फिरोज गांधी ने उजागर किया जिसे नहरू खामोशी से निप्ताना चाहते थे. उन्होंने ततकालीन वित्तमंत्री टीटी कृष्णामाचारी को बचाने की कोशिश भी की लेकिन उन्हें अंतत पत छोड़ना पड़ा. आईए अब डालते हैं एक नजर कॉंग्रेस की सरकारों में हुए कुछ प्रमुक घोटालों पर. 2G स्पेक्ट्रम घोटाला 2008 भारत में सबसे बड़ा घोटाला 2G स्पेक्ट्रम घोटाला था जिसमें दूरसंचार मंत्री है. राजा पर निजी दूरसंचार कम्पनियों को 2008 में बहुत सस्ते दरों पर 2G लाइसेंस जारी करने का आरोप लगाया गया था. नियमों का पालन नहीं किया गया था, लाइसेंस जारी करते समय केवल पक्षपात किया गया था. इसमें एक, 96 लाइक करोड रुपय का घोटाला हुआ था. दरअसल सरकार ने 2001 में स्पेक्ट्रम लाइसेंस के लिए प्रवेश शुल्क रखा था. इसमें दूरसंचार के बारे अनुभवहीन कम्पनियों को लाइसेंस जारी किया गया था. भारत में 2001 में मोबाइल उप्भुकता 4 मिलियन थे जो 2008 में बढ़ोतरी करके 350 मिलियन तक पहुँच गए. सत्यम घोटाला 2009 सत्यम कम्प्यूटर सर्विसेजर्स के घोटाले से भारतिय निवेशक और शेरधारत बुरी तरह प्रभावित हुए. यह घोटाला कॉर्पोरेट जगत के सबसे बड़े घोटालों में से एक है, इसमें 14,000 करोड रुपे का घोटाला किया गया था. पूर्व चेर्मेन रामलिंगा राजू इस घोटाले में शामिल थे, जिनोंने सब कुछ संभाला हुआ था. बाद में उन्होंने एक, 47 अरब अमेरिकी डॉलर के खाते को किसी प्रकार के संदे के कारण खारिस कर दिया. उस साल के अंत में सत्यम का 46 पसेंट हिस्सा टेक महिंद्रा ने खरीदा था, जिसने कमपनी को अवशोशित और पुनर जीवित किया. कॉमन्वेल्थ गेम घोटाला 2010 राश्च मंडल खेलों की तैयारी और संचालन के लिए लिया गया धन भारी मात्रा में घोटाले में चला गया. इसमें लगभग 70,000 करोड रुपय का घोटाला किया गया है. इस घोटाले में कई भारतिय राजनेता, नौकरशा और कमपनियों के बड़े लोग शामिल थे. इस घोटाले के प्रमुख पुने के निर्वाचन शेत्र से 15 वी लोग सभा के लिए कॉंग्रिस पार्टी के प्रतिनिधी सुरेश कलमारी थे. उस समय कलमारी दिल्ली राश्च्रमंडल खेलो के आयोजन समिती के अध्यक्ष थे. इसमें शामिल अन्य बड़े लोगों में दिल्ली की ततकालीन मुख्यमंत्री शीला दिक्षित और रॉबर्ट वाडरा है. इसका गैरस्तित्व वाली पार्टियों के लिए भुक्तान किया गया, उपकरण की खरीद करते समय कीमतों में तेजी आई और निश्पादन में देरी हुई थी. कोईला घोटाला 2012 कोईला घोटाले के कारण भारत सरकार को 1.86 लाक करोड रुपए का नुकसान हुआ था. CAZ ने एक रिपोर्ट पेश की और कहा कि 194 कोईला ब्लॉकों की नीलामी में अन्यमित्ताएं शामिल है. सरकार ने 2004 और 2011 के बीच कोईला ख़दानों की नीलमी नहीं करने का फैसला किया था. कोईला ब्लॉक अलग-अलग पार्टियों और निजी कमपनियों को बेच दिये गए थे. इस निरणय से राजस्व में भारी नुकसान हुआ था. टाट्रा ट्रक घोटाला 2012 वेक्चा के अध्यक्ष रवी रिशिफॉर्मर और सेना प्रमुख जनरल वीके. सिंग के खिलाफ मनी लॉंडरिंग प्रतिबंद अधिनियम पीमेले के तहत मामला पंजिकृत किया था. इसमें सेना के लिए 1676 टाटा ट्रकों की खरीद के लिए 14 करोड रुपे की रिश्वत दी गई थी. आदर्श घोटाला 2012 इस घोटाले में मुंबई की कोलाबा सोसाइटी में 31 मंजिल इमारत में स्थित फ्लैटों को बाजार की कीमतों से कम कीमत पर बेचा गया था. इस सोसाइटी को सैनिकों की विद्वाओं और भारत के रक्षा मंत्राले के कर्मियों के लिए बनाया गया था. समय की अवधी में फ्लैटों के आवंटिन के लिए नियम और विन्यमन संशोधित किये गए थे. इसमें महाराश्च के तीन पूर्व मुख्यमंत्रियों सुशील कुमार शिंदे, विलासराव देशमुक और अशोक चवहान के खिलाफ आरोप लगाए गए थे. यहाँ जमीन रक्षा विभाग की थी और सोसाइटी के लिए दी गई थी.